हमारे साथ अश्विनी राणा मौजूद है, बैंकिंग एक्सपर्ट है। सर, अब जो जो बैंक ने ये निर्देश कह दे दिया है बिल्डरों को कि आप इस तरह से जो है टेन इस टू नाइन्टी या five is to ninety five के रेशियो में आ, कम पैसे लेके लोक लुभावन दे के नहीं फ्लैट नहीं बेच सकते हैं, क्या है इससे अब कितना असर पड़ेगा बिल्डरों पर?
देखिए, बिल्डरों पर कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। क्या है कि बिल्डर दो तरीके के काम करते थे। पहला प्रोजेक्ट बनाया, प्रोजेक्ट बैंक से Finance करवा लिया, फिर वो अलग अलग अपने फ्लैट जो है Buyers को बेचते थे। लेकिन उसके लिए भी उन्होंने एक तरीका निकाला कि वो Buyers के साथ, बैंक के साथ और बिल्डर्स में ट्राइपार्टाइट Agreement होता था कि आप पाँच परसेंट या दस परसेंट आप हमें दे दीजिए, बाकी जो पैसा है वो बैंक डायरेक्ट बिल्डर को Finance कर देते थे। तो वो एक गलत है। कारण क्या है कि बैंकों का जो Finance है हाउसिंग के लिए वो स्टेप बाय स्टेप है कि इतनी कंस्ट्रक्शन हो गई तो बिल्डर उसके लिए डिमांड करेगा कि आप इतना दे दीजिए, तो आप इकट्ठा पैसा कैसे दे सकते हैं? तो आपने एक ही प्रोजेक्ट के ऊपर, एक फ्लैट के ऊपर दो डबल जो है वो Finance अवेलेबल करवा लिया, और जो हाउसिंग लोन बायर ने लिया वो सस्ते रेट पे मिला, आप उसका इंटरेस्ट दे रहे हो वो कम रेट है, अगर आप मार्केट से पैसा लेते हो तो ज़्यादा है, और उस पैसे को आप तीसरी जगह डाइवर्ट कर देते हो। तो आप Buyers का पैसा जो है वो लोन लेके आपको दे रहे थे, उनको डाइवर्ट कर रहे थे। तो एक बहुत अच्छा स्टेप हाउसिंग बैंक ने लिया, नेशनल हाउसिंग बैंक ने, कि इस प्रकार की जो अट्रैक्टिव Schemes हैं वो जो है बिल्डर्स जो है नहीं बेच सकेंगे।
तो ये ten is to nine, five is to ninety five जैसे रेशियो क्या है, ये कैसे लुभावने बयानों में Buyers फंसते थे? ये
क्या है कि आपने एक दस सपोज दस लाख का फ्लैट लेना, तो दस लाख के ऊपर आपको बैंक से Finance करवाना है, तो बायर कहता था कि भाई, जो बिल्डर कहता था कि आप दस परसेंट एक लाख रुपया जो है आप हमें दे दीजिए, बाकी बैंक के साथ Agreement हो गया, जो नौ लाख रुपया है वो बैंक डायरेक्ट बिल्डर को दे देगा। वो बायर के थ्रू जो है बिल्डर को स्टेप बाय स्टेप जाना चाहिए था, उसने वो सारा पैसा ले लिया। उसी प्रोजेक्ट पे बिल्डर ने पहले ही प्रोजेक्ट Finance करवा रखा है, बैंकों से पैसा ले रखा है, लैंड के लिए ले रखा है, बाकी काम के लिए ले रखा है, ये पैसा और ले लिया उसने। तो वो एक, एक ही फ्लैट के ऊपर डबल डबल Finance बैंकों से ले रहे थे।
एक तरह की जो धोखाधड़ी है अब वो बंद हो जाएगी, Buyers को फ़ायदा पहुंचेगा और जो है इससे अब ये होगा कि बिल्डर को जो है जल्दी से जल्दी अपने प्रोजेक्ट को पूरा करके देना पड़ेगा। कैमरामैन संजय दौस के साथ इमरान खान, Swaraj Express, दिल्ली।